नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर वन के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। poona pact को डिस्कस करने से पहले हम बैकग्राउंड डिस्कस करते हैं। देखो 1932 में उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे रामसे मैकडोनल्ड। उनके द्वारा इंडिया के लिए कम्युनल अवार्ड अनाउंस किया गया था। कम्युनल अवार्ड को अनाउंस करने का मकसद था डिवाइड एंड रूल। गांधी जी के अनुसार कम्युनल अवार्ड हिंदू सोसाइटी को डिवाइड करने के लिए था। ऐसा क्या था कम्युनल अवार्ड में? कम्युनल अवार्ड में यह प्रोविजन किया गया था कि डिप्रेस्ड क्लासेस को भी माइनॉरिटीज रिकॉग्नाइज किया जाएगा और बाकी कम्युनिटीज की तरह जिनको माइनॉरिटी रिकॉग्नाइज कर लिया गया है, जैसे मुस्लिम्स, उनके लिए सेपरेट इलेक्टोरेट की व्यवस्था की जाएगी। सेपरेट इलेक्टोरेट में क्या होता है, मान लीजिए कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी है एबीसी, ये मुस्लिम्स के लिए आरक्षित की गई है और मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट मिला हुआ है। तो इस कंस्टिट्यूएंसी में देखो सिर्फ मुस्लिम ही अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनेंगे, मुस्लिम के अलावा और किसी कम्युनिटी का पर्सन वोट नहीं दे सकता इलेक्शन में, सिर्फ मुस्लिम्स ही मुस्लिम्स को चुनेंगे। तो ऐसा होता है सेपरेट इलेक्टोरेट्स में। तो कम्युनल अवार्ड में प्रोविजन यह किया गया था कि डिप्रेस्ड क्लासेस को भी माइनॉरिटीज रिकॉग्नाइज किया जाएगा और उनके लिए भी सेपरेट इलेक्टोरेट की व्यवस्था की जाएगी, उनके लिए 71 सीट्स आरक्षित की जाएंगी। लेकिन गांधी जी ने कहा यह तो देखो हिंदू सोसाइटी को डिवाइड करने वाली बात है। हाँ, हिंदू सोसाइटी में कमियां हैं, डिप्रेस्ड क्लासेस के साथ डिस्क्रिमिनेशन हुआ है, लेकिन आप इस प्रकार से हिंदू सोसाइटी को डिवाइड नहीं कर सकते। हम अपने हिसाब से जल्द से जल्द डिप्रेस्ड क्लासेस के साथ जो डिस्क्रिमिनेशन पास्ट में हुआ है उसे खत्म करेंगे और ये सुनिश्चित करेंगे फ्यूचर में उनके साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो। तो कम्युनल अवार्ड का विरोध किया गांधी जी ने। गांधी जी ने आमरण अनशन किया, यानी फास्ट अनटू डेथ पर वो बैठ गए कि जब तक कि कम्युनल अवार्ड को वापस नहीं लिया जाता है मैं कुछ नहीं खाऊंगा मरते दम तक। तो बाद में पूरे देश में चिंता होने लगी लोगों को गांधी जी के हेल्थ की, और प्रेशर बढ़ने लगा कि जल्द से जल्द कम्युनल अवार्ड को वापस लिया जाए। तो poona pact साइन हुआ था। एक तरफ थे डॉक्टर बी आर Ambedkar जो डिप्रेस्ड क्लासेस के लीडर थे और दूसरी तरफ गांधी जी। दोनों के बीच डिसाइड ये हुआ था poona pact में कि डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए 71 के बजाय 147 सीट्स आरक्षित होंगी।
लेकिन सेपरेट इलेक्टोरेट की व्यवस्था उनके लिए नहीं की जाएगी, जॉइंट इलेक्टोरेट की व्यवस्था होगी। मतलब 147 सीट्स में सिर्फ डिप्रेस्ड क्लासेस के लोग इलेक्शंस लड़ सकेंगे, लेकिन वोटर्स हर कोई होगा। ऐसा नहीं जैसा सेपरेट इलेक्टोरेट में कि सिर्फ डिप्रेस्ड क्लासेस के लोग ही वोट कर सकेंगे, जॉइंट इलेक्टोरेट में सभी लोग वोट कर सकते हैं। तो ये सब चीजें डिसाइड हुई थी poona pact में। समझ गए, जॉइंट इलेक्टोरेट होंगे लेकिन सीट्स ज्यादा आरक्षित होंगी। तो देखो, poona pact जब साइन हुआ तो बाद में कुछ लोगों ने कहा कि गांधी जी ने एक प्रकार से इमोशनल ब्लैकमेल किया डॉक्टर बी आर Ambedkar को और मजबूर किया poona pact साइन करने के लिए, अदरवाइज तो उन्हें सेपरेट इलेक्टोरेट की व्यवस्था मिल गई थी। तो इससे नुकसान हुआ डिप्रेस्ड क्लासेस को और डॉक्टर बी आर Ambedkar को, ऐसा दावा कुछ लोगों के द्वारा किया जाता है। बट आज के इस आर्टिकल में राइटर कहते हैं, देखो डॉक्टर बी आर Ambedkar बहुत ज्यादा समझदार पर्सन थे। उनको पता था कि अगर गांधी जी की डेथ हो गई, अगर वो अपने फास्ट को खत्म नहीं करते हैं तो इसके क्या मायने निकल कर आएंगे, क्या इससे नुकसान हो सकता है। तो उन्होंने poona pact साइन किया। उन्होंने इस चीज से एक तीर से दो निशाने साधे। एक तो उन्होंने गांधी जी की जान भी बचा ली, दूसरा देखो उन्होंने यह सुनिश्चित किया कि डिप्रेस्ड क्लासेस के अपलिफ्टमेंट की जिम्मेदारी ना सिर्फ कांग्रेस पार्टी की है बल्कि पूरे देश की भी है। इसके अलावा डॉक्टर बी आर Ambedkar ने poona pact की सहायता से डिप्रेस्ड क्लासेस को एक फॉर्मिडेबल फोर्स बना दिया, मतलब उनकी आवाज आगे से सुनी जाने लगी। ये उन्होंने सुनिश्चित किया poona pact की सहायता से। इसके अलावा देखो poona pact में और भी बहुत सारी चीजें थी, जैसे पब्लिक सर्विसेज में फेयर रिप्रेजेंटेशन सुनिश्चित की जाएगी डिप्रेस्ड क्लासेस की, और एजुकेशन ग्रांट का एक अच्छा खासा हिस्सा डिवोट किया जाएगा डिप्रेस्ड क्लासेस के अपलिफ्टमेंट के लिए। तो ये दो तीन चीजें और थी poona pact में। कुल मिलाकर राइटर का यह कहना है, आज डॉक्टर बी आर Ambedkar की बर्थ एनिवर्सरी है, इस मौके पर हम याद करें अगर poona pact को, ये बहुत समझदारी से भरा हुआ, समझदारी से लिया हुआ डिसीजन था, डॉक्टर बी आर Ambedkar था। इसकी झलक बाद में हमारे संविधान में भी देखने को मिली। स-, अ, आपको पता है डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए बाद में, अ, ना सिर्फ सीट्स आरक्षित की गई स्टेट असेंबलीज में और पार्लियामेंट में, बल्कि जॉब्स में भी आरक्षण दिया गया है डिप्रेस्ड क्लासेस को। तो इसकी जो लिगेसी है वो यहीं से आती है, poona pact से। यह हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.